Hello friends, good afternoon to all. I hope आप सभी अच्छे होंगे। और आज हम बात करेंगे K V S P R T result के बारे में, ठीक है। एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन भी आया हुआ था, उसके बारे में मैं बात करूंगी। इसके अलावा रिजल्ट, कट ऑफ और जो भी सिलेक्शन प्रोसेस है पूरा उस पर बात करूंगी। पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आपको वीडियो को अभी से लाइक कर देना है और चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, ठीक है। तो कैटेगरी वाइज कट ऑफ पर जाएंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं जो अभी थोड़े दिन पहले नोटिफिकेशन आया है वो क्या है। तो देखिए ये है वो नोटिफिकेशन, ठीक है। इस पर मैं ऑलरेडी आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड करवा चुकी हूँ, डिटेल्ड वीडियो, जिसमें कि मैंने आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया है, ठीक है। बायोडाटा फॉर्म के बारे में किस तरीके से डाउनलोड करें, सारी चीज़ें आपको बता रखी हैं, ठीक है। तो ये एक नोटिस आया था, इस पर भी बात कर लेंगे। वीडियो तो मैंने आपको प्रोवाइड करा ही दी थी। अब हम बात कर लेते हैं आगे जो है वो क्या प्रोसीजर रहने वाला है। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट जो हैं वो केंद्रीय विद्यालय संगठन prt के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं या फिर कट ऑफ या कहें रिवाइज आंसर की का वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो वो कब तक आएगी इस पर बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको लिखा दिख रहा है the Kendriya Vidyalaya Sangathan will release the official cut off marks for the primary teacher exam in April 2023, ठीक है। अप्रैल 2023 यानी कि इस महीने में आपको सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। आगे इसमें लिखा है candidates who have participated in CBT for the post PRT teachers post all want to check minimum qualification marks. The exam authority will soon upload the official cut off marks on its official website, ठीक है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है K V Sangathan dot nic dot in. तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बहुत जल्द अप्रैल के महीने में ही देखने को मिलने वाली है, ठीक है। आप मानकर चलिए कि 15 अप्रैल से पहले पहले आपको ये देखने को मिल सकती है, ठीक है। और यहाँ पर जैसे ही कोई भी अपडेट आएगी वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई है। ये था वो नोटिफिकेशन जिसके बारे में मैं वीडियो की शुरुआत में बात कर रही थी, ठीक है। अगर इस आप इस पर वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो को ही ख़त्म होने के बाद आप उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। अब हम बात करेंगे K V S P R T cut off 2023 के बारे में, कैटेगरी वाइज कितनी कट ऑफ रह सकती है, ठीक है। काफ़ी टाइम से आपने देख लिया होगा जब फर्स्ट आंसर की रिलीज़ हुई थी prt की, तो उसमें काफ़ी सारी मिस्टेक भी थी। इसके बाद से ही कट ऑफ आपको यूट्यूब पर काफ़ी सारी कट ऑफ देखने को मिल रही थी। सब अपने अपने हिसाब से आपको कट ऑफ शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी भी वैकेंसी आई थी टोटल 6414 पोस्ट थी और काफ़ी सारे कैंडिडेट ने यहाँ पर इन पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, ठीक है। रिज़ल्ट की बात करें तो अप्रैल का मंथ जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया। अब चलते हैं कट ऑफ पर, कैटेगरी वाइज कट ऑफ। देखिए मैं आपको पहले बता दूं ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ठीक है। कम भी रह सकती है, ज़्यादा भी रह सकती है, थोड़ा सा देखते चलेंगे। जनरल की यहाँ पर 138 से 143। अब आप में से काफ़ी लोग कमेंट कर देंगे इतनी नहीं जा सकती है, ठीक है। ये एक एस्टिमेट है, बिल्कुल कम भी जा सकती है इससे, उसमें कोई ख़राबी नहीं है, क्योंकि अभी रिवाइज्ड आंसर की आनी है, नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया भी होनी है, तो आप उस हिसाब से वेट कीजिएगा, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा बेसिक लेकर आई हूँ, तो ये काफ़ी हाई भी आपको लग सकती है, लेकिन हम मैक्सिमम लेके चल रहे हैं यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर मिनिमम की बात की जाए तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा नॉर्मलाइजेशन होने तक, और केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से कुछ भी ऑफिशियल अपडेट आने तक आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हैं और केंद्रीय विद्यालय संगठन का पेपर देना चाहते हैं, अगली वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं, तो आपके लिए जानना ज़रूरी हो जाता है कि यहाँ पर आप किस तरीके से आप अपने पेपर को दें और उसके बाद अगला स्टेप क्या होगा, अगला क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, to filter out the best candidate among the applied candidate of KVS teacher recruitment 2023, KVS will conduct CBT and interview, ठीक है। अगर आप नए हैं, वही बात मैंने आपको बता दी, CBT होता है, इसके बाद इंटरव्यू होता है। It has already conducted the computer based test for primary teacher post on the twenty first, twenty second, ठीक है। देखिए इस साल का तो यहाँ पर कंडक्ट हो ही गए हैं, आपको पता है इक्कीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस और अट्ठाईस तारीख में, ठीक है। तो अगली बार जब भी होगा तो उसमें क्या होगा, सीबीटी कंडक्ट होगा, उसके हिसाब से कट ऑफ रिलीज़ होगी, फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। इंटरव्यू और सीबीटी के मिलाकर जो टोटल मार्क्स बनेंगे, ठीक है, उसी के हिसाब से मेरिट बनेगी और आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। Because after qualifying for this exam they will go for the interview. Exam qualify करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। Based on the obtained marks in CBT, KVS will prepare the selection list for interview. देखिए वही सारी चीज़ें हैं जो कि मैंने आपको बताई, पहले सीबीटी यानी कि रिटन टेस्ट, उसके बाद इंटरव्यू, और जो मेरिट लिस्ट होगी उसके थ्रू आपको पता लग जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं, ठीक है। तो ये था केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड बड़ा अपडेट। कट ऑफ हमने डिस्कस की, इसके अलावा ये डिस्कस किया कि रिज़ल्ट आपको कब तक देखने को मिल रहा है। पंद्रह अप्रैल से पहले पहले आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। और हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर भी आप जाकर देख सकते हैं, काफ़ी सारे कंटेंट रिलेटेड वीडियोज़ उपलब्ध हैं। DSSSB से अगर आप जुड़े हुए हैं, उसका पेपर की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियोज़ को वॉच कर सकते हैं, ठीक है। आगे जो भी केवी की ऑफिशियल अपडेट आएगी तो मैं आपको चैनल के माध्यम से जानकारी ज़रूर दूंगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। Thanks for watching.